भारतीय इतिहास के सबसे महान और साहसी योद्धा Prithviraj Chauhan. चौहान वंश के क्षत्रिय शासक सोमेश्वर और कर्पूरा देवी के घर साल ग्यारह सौ उनचास में जन्मे थे। ऐसा कहा जाता है कि वे उनके माता पिता की शादी के कई सालों बाद काफ़ी पूजा पाठ और मन्नत मांगने के बाद जन्मे थे। वहीं उनके जन्म के समय से ही उनकी मृत्यु को लेकर राजा सोमेश्वर के राज में साजिश रची जाने लगी थी, लेकिन उन्होंने अपने दुश्मनों की हर साजिश को नाकाम साबित किया और वे अपने कर्तव्य पथ पर आगे बढ़ते चले गए। राजघराने में पैदा होने की वजह से ही शुरू से ही Prithviraj Chauhan का पालन पोषण काफ़ी सुख सुविधाओं से परिपूर्ण अर्थात वैभवपूर्ण वातावरण में हुआ था। उन्होंने सरस्वती कंठाभरण विद्यापीठ से शिक्षा प्राप्त की थी, जबकि युद्ध और शस्त्र विद्या की शिक्षा उन्होंने अपने गुरु श्री राम जी से प्राप्त की थी। Prithviraj Chauhan बचपन से ही बेहद साहसी, वीर, बहादुर, पराक्रमी और युद्ध कला में निपुण थे। शुरुआत से ही Prithviraj Chauhan ने शब्दभेदी बाण चलाने की अद्भुत कला सीख ली थी, जिसमें वे बिना देखे आवाज़ के आधार पर बाण चला सकते थे। वहीं एक बार बिना हथियार के ही उन्होंने एक सिंह को मार डाला था। Prithviraj Chauhan को एक बहादुर योद्धा के रूप में जाना जाता है। बचपन में चंद्रबरदाई Prithviraj Chauhan के सबसे अच्छे दोस्त थे, जो उनके एक भाई की तरह उनका ख्याल रखते थे। आपको बता दें कि चंद्रबरदाई तोमर वंश के शासक अनंगपाल की बेटी के पुत्र थे, जिन्होंने बाद में Prithviraj Chauhan के सहयोग से पिथौरागढ़ का निर्माण किया था, जो दिल्ली में वर्तमान में भी पुराने किले के नाम से मशहूर है। एक शासक के रूप में Prithviraj Chauhan. Prithviraj Chauhan जब महज 11 साल के थे, तभी उनके पिता सोमेश्वर की एक युद्ध में मौत हो गई, जिसके बाद वे अजमेर के उत्तराधिकारी बने और एक आदर्श शासक की तरह अपनी प्रजा की सभी उम्मीदों पर खरे उतरे। इसके अलावा Prithviraj Chauhan ने दिल्ली पर भी अपना सिक्का चलाया। दरअसल उनकी मां कर्पूरा देवी अपने पिता अनंगपाल की इकलौती बेटी थी, इसीलिए उनके पिता ने अपने दामाद और अजमेर के शासक सोमेश्वर चौहान से Prithviraj Chauhan की प्रतिभा को भांपते हुए अपने साम्राज्य का उत्तराधिकारी बनाने की इच्छा प्रकट की थी, जिसके तहत साल ग्यारह सौ छियासठ में उनके नाना अनंगपाल की मौत के बाद Prithviraj Chauhan दिल्ली के राज सिंहासन पर बैठे और कुशलतापूर्वक उन्होंने दिल्ली की सत्ता संभाली। एक आदर्श शासक के तौर पर उन्होंने अपने साम्राज्य को मजबूती देने के कार्य किए और इसके विस्तार करने के लिए कई अभियान चलाए और वे एक वीर योद्धा एवं लोकप्रिय शासक के तौर पर पहचाने जाने लगे। Prithviraj Chauhan और राजकुमारी संयोगिता की अमर प्रेम कहानी। Prithviraj Chauhan और रानी संयोगिता की प्रेम कहानी की आज भी मिसाल दी जाती है और उनकी प्रेम कहानी पर कई टीवी सीरियल और फिल्में भी बन चुकी है, क्योंकि दोनों ही एक दूसरे के बिना मिले एक दूसरे की तस्वीरों को देखकर मोहित हो जाते हैं और आपस में अटूट प्रेम करते हैं। Prithviraj Chauhan के अद्भुत साहस और वीरता के किस्से हर तरफ थे। वहीं जब राजा जयचंद की बेटी संयोगिता ने उनकी बहादुरी और आकर्षण के किस्से सुने तो उनके हृदय में Prithviraj Chauhan के लिए प्रेम भावना उत्पन्न हो गई और वे चोरी छिपे गुप्त रूप से Prithviraj Chauhan को पत्र भेजने लगी। पृथ्वीराज चौहान भी राजकुमारी संयोगिता की खूबसूरती से बेहद प्रभावित थे और वे भी राजकुमारी की तस्वीर देखते ही उनसे प्यार कर बैठे थे।
वहीं दूसरी तरफ़ जब रानी संयोगिता के बारे में उनके पिता और राजा जयचंद को पता चला तो उन्होंने अपनी बेटी संयोगिता की विवाह के लिए स्वयंवर करने का फैसला लिया। वहीं इस दौरान राजा जयचंद ने समस्त भारत पर अपना शासन चलाने की इच्छा के चलते अश्वमेध यज्ञ का आयोजन भी किया था। इस यज्ञ के बाद ही रानी संयोगिता वहीं Prithviraj Chauhan नहीं चाहते थे कि क्रूर और घमंडी राजा जयचंद का भारत में प्रभुत्व हो, इसीलिए उन्होंने राजा जयचंद का विरोध भी किया था, जिससे राजा जयचंद के मन में पृथ्वी के प्रति घृणा और भी ज़्यादा बढ़ गई थी। जिसके बाद उन्होंने अपनी बेटी के स्वयंवर के लिए देश के कई छोटे बड़े महान योद्धाओं को न्योता दिया, लेकिन Prithviraj Chauhan को अपमानित करने के लिए उन्हें न्योता ही नहीं भेजा और द्वारपालों के स्थान पर Prithviraj Chauhan की तस्वीरें लगा दी। वहीं Prithviraj Chauhan चौहान जयचंद की चालाकी को समझ गए और उन्होंने अपनी प्रेमिका को पाने के लिए गुप्त योजना बनाई। बता दें कि उस समय हिंदू धर्म में लड़कियों को अपना मनपसंद वर चुनने का अधिकार था। वहीं अपने स्वयंवर में जिस भी व्यक्ति के गले में माला डालती थी वो उसकी रानी बन जाती थी। वहीं स्वयंवर के दिन जब कई बड़े बड़े राजा अपने सौंदर्य के लिए पहचानी जाने वाली राजकुमारी संयोगिता से विवाह करने के लिए शामिल हुए, वहीं स्वयंवर में जब संयोगिता अपने हाथों में वरमाला लेकर एक एक कर सभी राजाओं के पास से गुजरी और उनकी नज़र द्वार पर स्थित Prithviraj Chauhan पर की मूर्ति पर पड़ी, तब उन्होंने द्वारपाल बने Prithviraj Chauhan की मूर्ति पर हाथ डाल दिया, जिसे देखकर स्वयंवर में आए सभी राजा खुद को अपमानित महसूस करने लगे। वहीं Prithviraj Chauhan अपनी गुप्त योजना के मुताबिक द्वारपाल की प्रतिमा के पीछे खड़े थे और तभी उन्होंने राजा जयचंद के सामने रानी संयोगिता को उठाया और सभी राजाओं को युद्ध के लिए ललकार कर वे अपनी राजधानी दिल्ली में चले गए। इसके बाद राजा जयचंद गुस्से से आग बबूला हो गए और इसका बदला लेने के लिए उनकी सेना ने Prithviraj Chauhan का पीछा किया, लेकिन उनकी सेना महान पराक्रमी Prithviraj Chauhan को पकड़ने में असमर्थ रही। वहीं जयचंद के सैनिक Prithviraj Chauhan का बाल भी बांका नहीं कर सके। हालाँकि इसके बाद राजा जयचंद और Prithviraj Chauhan के बीच साल ग्यारह सौ नवासी और 1190 में भयंकर युद्ध हुआ, जिसमें कई लोगों की जान चली गई और दोनों सेनाओं को भारी नुकसान हुआ। Prithviraj Chauhan की विशाल सेना। अदूरदर्शी शासक Prithviraj Chauhan की सेना बहुत बड़ी थी, जिसमें करीब तीन लाख सैनिक और तीन सौ हाथी थे। उनकी विशाल सेना में घोड़ों की सेना का भी खासा महत्व था। Prithviraj Chauhan की सेना काफ़ी मज़बूत थी, वह अच्छी तरह से संगठित थी। Prithviraj Chauhan ने अपनी इस विशाल सेना की वजह से न सिर्फ़ कई युद्ध जीते, बल्कि वे अपने राज्य का विस्तार भी करने में कामयाब रहे। वहीं Prithviraj Chauhan जैसे जैसे युद्ध जीतते गए, वैसे वैसे वे अपनी सेना को भी बढ़ाते गए। इतिहास के इस महान योद्धा के पास नारायण युद्ध में सिर्फ़ दो लाख घुड़सवार सैनिक, 500 हाथी और बहुत से सैनिक शामिल थे। परमवीर योद्धा Prithviraj Chauhan और मोहम्मद गोरी का पहला युद्ध। चौहान वंश के सबसे बुद्धिमान और दूरदर्शी शासक Prithviraj Chauhan ने अपने शासनकाल में अपने राज्य को एक नए मुकाम पर पहुँचा दिया था। उन्होंने अपने राज्य में अपनी कुशल नीतियों के चलते अपने राज्य के विस्तार करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी थी। Prithviraj Chauhan पंजाब में भी अपना सिक्का जमाना चाहते थे, लेकिन उस दौरान पंजाब में मोहम्मद शहाबुद्दीन गोरी का शासन था। वहीं Prithviraj Chauhan की पंजाब पर राज करने की इच्छा मोहम्मद गोरी के साथ युद्ध करके ही पूरी हो सकती थी, जिसके बाद Prithviraj Chauhan ने अपनी विशाल सेना के साथ मोहम्मद गोरी पर आक्रमण कर दिया।
इस हमले के बाद Prithviraj Chauhan ने सरहिंद सरस्वती हांसी पर अपना राज स्थापित कर लिया। लेकिन इसी बीच अनहिलवाड़ा में जब मोहम्मद गोरी की सेना ने हमला किया तो तब Prithviraj Chauhan का सैन्य बल कमजोर पड़ गया, जिसके चलते Prithviraj Chauhan को सरहिंद के किले से अपना अधिकार खोना पड़ा। बाद में Prithviraj Chauhan ने अकेले ही मोहम्मद गोरी की वीरता के साथ मुकाबला किया, जिसके चलते मोहम्मद गोरी बुरी तरह घायल हो गया, जिसके बाद मोहम्मद गोरी को इस युद्ध छोड़कर भागना पड़ा। हालांकि इस युद्ध का वहीं यह युद्ध सरहिंद किले के पास तराइन नामक जगह पर हुआ, इसीलिए इसे तराइन का युद्ध भी कहते हैं। जब Prithviraj Chauhan मोहम्मद गोरी के जाल में फंसकर हार गए युद्ध। वीर योद्धा Prithviraj Chauhan ने मोहम्मद गोरी को 16 बार पराजित किया था, लेकिन हर बार उन्होंने उसे जीवित ही छोड़ दिया था। वहीं Prithviraj Chauhan से इतनी बार हार जाने के बाद मोहम्मद गोरी मन ही मन प्रतिशोध से भर गया था। वहीं जब संयोगिता के पिता और Prithviraj Chauhan के सख्त दुश्मन राजा जयचंद को इस बात की भनक लगी तो उनसे मोहम्मद गोरी से अपना हाथ मिला लिया और दोनों ने Prithviraj Chauhan को जान से मारने के लिए षड्यंत्र रचा। इसके बाद दोनों ने मिलकर साल ग्यारह सौ बानवे में अपने मजबूत सैन्य बल के साथ Prithviraj Chauhan पर फिर से तराइन के मैदान पर आक्रमण कर दिया। वहीं जब इस युद्ध में Prithviraj Chauhan अकेले पड़ गए थे तब उन्होंने अन्य राजपूत राजाओं की मदद मांगी, लेकिन राजकुमारी संयोगिता के स्वयंवर में Prithviraj Chauhan द्वारा किए गए अपमान को लेकर कोई भी राजपूत शासक उनकी मदद करने के लिए आगे नहीं आया। इस मौके का फायदा उठाते हुए राजा जयचंद ने Prithviraj Chauhan का भरोसा जीतने के लिए अपना सैन्य बल Prithviraj Chauhan को सौंप दिया। वहीं उदार स्वभाव के Prithviraj Chauhan राजा जयचंद की इस चाल को समझ नहीं पाए और इस तरह जयचंद की धोखेबाजी सैनिकों ने Prithviraj Chauhan के सैनिकों का संहार कर दिया। और इस युद्ध के बाद Prithviraj Chauhan और उनके मित्र चंद्रबरदाई को अपने जाल में फंसाकर उन्हें बंधक बना लिया और अपने साथ अफगानिस्तान ले गए। वहीं इसके बाद मोहम्मद गोरी ने दिल्ली, पंजाब, अजमेर और कन्नौज में शासन किया। हालांकि Prithviraj Chauhan के बाद कोई भी राजपूत शासन भारत में अपना राज जमा कर अपनी बहादुरी साबित नहीं कर सके। मोहम्मद गोरी ने जब जला दी Prithviraj Chauhan की आंखें। Prithviraj Chauhan से कई बार पराजित होने के बाद मोहम्मद गोरी अंदर ही अंदर प्रतिशोध से भर गया था। इसीलिए बंधक बनाने के बाद Prithviraj Chauhan को उसने कई शारीरिक यातनाएं दी एवं Prithviraj Chauhan को मुस्लिम बनने के लिए भी प्रताड़ित किया गया। वहीं काफी यातनाएं सहने के बाद भी वीर योद्धा की तरह Prithviraj Chauhan एक वीर पुरुष की तरह अडिग रहे और दुश्मन के दरबार में भी उनके माथे में किसी भी तरह का शिकन नहीं था। इसके साथ ही वे अमानवीय कृत्यों को अंजाम देने वाले मोहम्मद गोरी की आंखों में आंखें डालकर पूरे आत्मविश्वास के साथ देखते रहे, जिसके बाद गोरी ने उन्हें अपनी आंखें नीचे करने का भी आदेश दिया, लेकिन इस राजपूत योद्धा पर तनिक भी इसका प्रभाव नहीं पड़ा, जिसको देखकर मोहम्मद गोरी का क्रोध सातवें आसमान पर पहुंच गया और उसने Prithviraj Chauhan की आंखें गर्म सलाखों से जला देने का आदेश दिया। यही नहीं, आंखें जला देने के बाद भी क्रूर शासक मोहम्मद गोरी ने उन पर कई जुल्म ढाया तथा अंत में Prithviraj Chauhan को जान से मारने का फैसला किया। वहीं इससे पहले मोहम्मद गोरी की Prithviraj Chauhan को मार देने की साजिश कामयाब होती। पृथ्वीराज चौहान के बेहद करीबी मित्र और राजकवि चंद्रबरदाई ने मोहम्मद गोरी को Prithviraj Chauhan की शब्दवेदी बाण चलाने की खूबी बताई, जिसके बाद गोरी हंसने लगा कि एक अंधा बाण कैसे चला सकता है।
लेकिन बाद में गोरी अपने दरबार में तीरंदाजी प्रतियोगिता का आयोजन करने के लिए वहीं इस प्रतियोगिता में शब्द भेदी बाण चलाकर चलाने में उस्ताद Prithviraj Chauhan ने अपने मित्र चंद्रबरदाई के दोहों के माध्यम से अपनी इस अद्भुत कला प्रदर्शित की और भरी सभा में Prithviraj Chauhan ने चंद्रबरदाई के दोहे की सहायता से मोहम्मद गोरी की दूरी और दिशा को समझते हुए गोरी के दरबार में उसकी हत्या कर दी। वह दोहा था, चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है मत चूके चौहान। वहीं इसके बाद Prithviraj Chauhan को उनके मित्र ने अपने दुश्मनों से हाथों मरने के बजाय एक दूसरे पर बाण चलाकर अपनी जीवन लीला खत्म कर दी। वहीं जब राजकुमारी संयोगिता को इस बात की खबर लगी तो उन्होंने भी इसी वियोग में अपने प्राण त्याग दिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।